इकतालीस प्रखल। आज का चैप्टर बड़ा है। एंजॉय रीडर्स। काव्या अपना लैपटॉप बंद कर जल्दी से उसे बैग के साइड के ड्रोबर में रख देती है। विवान काव्या के पीछे से मुझे तुमसे बात करनी थी। काव्या जल्दी से पीछे पलट कर तुम यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हो और तुम अंदर कैसे आए? विवान काव्या को तरफ बढ़ते हुए मुझे तुमसे बात करनी थी, इसलिए आया हूँ। काव्या अपने कदम पीछे लेते हुए पार मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, तुम जा सकते हो, जैसे आए हो वैसे। इतना कहकर काव्या विवान के बाजू से होकर निकलने लगती है। पर काव्या वहां से जाए उसे पहले ही विवान काव्या की बाजू से पकड़ उसे अपने सीने से लगा लेता है। काव्या विवान से खुद को छुड़ाते हुए ये क्या बदतमीजी है विवान। विवान काव्या को कसकर पकड़ते हुए मैंने कहा ना मुझे तुमसे कुछ बात करनी है और वह बात किए बिना मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला, इसलिए बस एक बार मेरी बात सुन लो, फिर मैं चुपचाप यहाँ से चला जाऊंगा। काव्या अपना मुंह फेरते हुए पर मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी, प्लीज़ तुम यहाँ से चले जाओ वरना मुझे ना चाहते हुए भी यहाँ के वार्डन को बुलाना पड़ेगा और मैं नहीं चाहती बिना मतलब का कोई सीन क्रिएट हो और तुम्हारा और मेरा दोनों का नाम खराब है। विवान काव्या को आंखों में देखते हुए मैं बहुत जिद्दी हूँ काव्या, जब तक तुम मेरी बात नहीं सुन लेती तब तक तुम चाहे जो भी कर लो, किसे भी बुला लो, पर मैं यहाँ से नहीं जाने वाला हूँ। इसलिए अगर तुम चाहती हो कि मैं यहाँ से चला जाऊँ तो चुपचाप मेरी बात सुन लो। काव्या फ्रस्ट्रेटेड होकर ठीक है, जो बोलना है बोलो, पर उसे पहले मुझे छोड़ो। काव्या को हाँ सुनकर विवान काव्या का छोड़ देता है। काव्या जल्दी से दो कदम पीछे हो जाती है। विवान काव्या को बेड पर बिठाते हुए खुद उसके सामने अपने पंजों पर बैठ जाता है। काव्या बड़े ध्यान से विवान को देखने लगती है। विवान काव्या को आंखों में देखते हुए I am sorry. Kavya हैरानी से क्या कहा तुमने? विवान काव्या को देखते हुए underscore I am sorry Kavya, मैंने जो कल किया वह मुझे नहीं करना चाहिए था, पता नहीं कैसे पर मुझसे वह हो गया। मुझे ना चाहते हुए भी उस वक्त तुम पर गुस्सा आ गया। गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन में वह चीज़ हो गई जो मैं कभी भी नहीं चाहता था कि मुझसे हो। मैंने आज तक बिना किसी लड़की की मर्जी के उसका हाथ तक नहीं पकड़ा और तुम्हारे साथ मैंने वह सब कर लिया, उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ काव्या। फिर विवान काव्या का हाथ पकड़ मुझे पता है मैंने जो कल तुम्हारे साथ किया वह भुला पाना तुम्हारे लिए आसान नहीं है, पर मैं तुमसे सिर्फ माफ़ी चाहता हूँ काव्या, क्योंकि मेरे अंदर बहुत गिल्ट है कि मुझे तुम्हारे साथ वो नहीं करना चाहिए था। प्लीज़ तुम मुझे माफ़ करके मेरा वह गिल्ट ख़त्म कर दो। इससे ज़्यादा मेरे पास शब्द नहीं है तुमसे माफ़ी मांगने के लिए। काव्या बड़े गौर से विवान को देख रही थी। विवान काव्या को शांत देख कुछ तो बोलो काव्या। काव्या विवान को देखते हुए माफ़ किया। विवान खुश होते हुए सच। काव्या विवान को आंखों में देखते हुए मेरे लिए माफ़ करना आसान नहीं थी विवान, पर मुझे तुम्हारी आंखों में गिल्ट और शर्मिंदगी साफ नजर आ रही है। तुमने गलती की पर तुम उसे एक्सेप्ट भी कर रहे हो, मुझसे यहाँ आकर माफ़ी मांग रहे हो। तुम्हारी माफ़ी सच्ची है जिसे मैं एक्सेप्ट कर रही हूँ। काव्या को ये बात सुन विवान बहुत खुश हो जाता है और एक्साइटमेंट उसे गले लगा लेता है, जिसे काव्या शॉक्ड हो जाती है। विवान काव्या को गले लगाए हुए underscore thank you thank you thank you so much Kavya, तुम नहीं जानती तुमने कितना बड़ा मेरा बोझ हल्का कर दिया। काव्या विवान से अलग होते हुए तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास है, मेरे लिए वो ही काफ़ी है। विवान काव्या को आंखों में देखते हुए अंडरस्कोर थैंक यू, मैं जो लेने आया था वो मुझे मिल गया, अब मैं जा रहा हूँ, कल ऑफिस अपने टाइम पर आ जाना। विवान की बात सुन काव्या अपना सिर हाँ में हिला देती है। विवान काव्या की हाँ सुनने के बाद बालकनी की तरफ जाने लगाता है। काव्या विवान से वहाँ कहाँ से जा रहे हो? विवान अपनी आई विंक करते हुए जहाँ से आया था वहीं से जा रहा हूँ। नेक्स्ट मॉर्निंग करण का विला। सिया अपने कमरे में रेडी हो रही थी। उसने आज एक वाइट कलर का टर्टल नेक टॉप और ब्लैक टाइट पैंट पहनी हुई थी और अपने बालों को मेसी बंद किया हुआ था। तभी कमरे में करण आता है। करण मिरर में से सिया को देखता है। सिया की नजरें भी मिरर से करण को नजरों से जा मिलती है। सिया पलट कर करण को देखने लगती है। करण सिया की आंखों में देखते हुए तुम आज अपने घर जा रही हो सिया। करण की बात सुन सिया को कोई हैरानी नहीं होती, क्योंकि सिया को अच्छे से पता था कि करण आज उसे यहाँ से जाने को जरूर कहेगा। सिया बिना किसी भाव के मैं नहीं जाऊंगी। करण सिया को देखते हुए underscore I don't want any fucking arguments.
सिया करण की आंखों में देखते हुए मुझे भी कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं करनी। मैंने कह दिया ना मुझे कहीं नहीं जाना, इसका मतलब मुझे कहीं नहीं जाना, मैं यही रहूंगी तुम्हारे पास। करण को अब धीरे धीरे गुस्सा आने लगता है। करण तेज आवाज में कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें मेरे पास रहने की, तुम आज ही यहाँ से जाओगी। सिया भी चीखते हुए मैं कहीं नहीं जाऊंगी। सुना तुमने, कहीं नहीं मतलब कहीं नहीं। करण अपने कदम सिया के तरफ बढ़ते हुए मेरे पेशेंस की टेस्ट मत लो सिया। सिया अपनी जगह वैसे ही खड़ी होकर तुम भी मेरे पेशेंस को मत टेस्ट करो। अब तक तुमने जो जैसा चाह वो चीज़ वैसी हुए, पर अब नहीं, अब जो मैं चाहूंगी वो होगा। करण सिया के बेहद करीब होकर बहुत मुश्किल से अपने अंदर का जानवर रोक रखा है। प्लीज़ इसे बाहर मत निकालो, क्योंकि अगर ये एक बार के बाहर आ गया तो तुम इसे बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। और मैं नहीं चाहता जो चीज़ मैं पहले कर चुका हूँ, जो गलती मैं पहले ऑलरेडी कर चुका हूँ, उसे मैं वापस दोहराऊँ। सिया करण को आंखों में आंखें डाल, तुम चाहे जो कर को मैं तुम्हारी ये बात हरगिज़ नहीं मानूंगी। करण का पर अब एकदम हाई हो चुका था। करण सिया की बाजू को कसकर पकड़, तुम चाहती क्या हो, क्यों रहना चाहती हो यहाँ? सिया अपनी भारी आंखों से जवाब, तुम्हें पता है करण, कल रात मेरे उस एक कदम ने सब क्लियर कर दिया है। करण सिया को कमर में हाथ डाल उसे अपने बेहद करीब कर, किस हक से यहाँ रहना चाहती हो सिया? मैंने तुम्हें कल ही कहा था, मेरे लिए तुम्हारी फीलिंग्स कुछ भी मायने नहीं रखती। सिया करण की आंखों में आंखें डाल, जिस रिश्ते से तुम मुझे दोबारा इस घर में लाए थे उस रिश्ते से मैं इस घर में रहूंगी करण। सिया भरी आंखों से आगे कहते हुए, चाहे मुझे तुम्हारी रखेल ही क्यों ना बन कर रहना पड़े। करण सिया के मुंह से ये वर्ड सुन गुस्से से लाल हो जाता है। करण चीखते हुए, चुप, मुंह बंद करो अपना। सिया भी चीखते हुए, क्यों क्यों बंद करो अपना मुंह? कुछ गलत तो नहीं बोल रही हूँ मैं? तो फिर क्यों तुम्हें इतना बुरा लग रहा है? तुम अब चाहे जो भी कर को करण, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगी। इतना कह कार सिया करण के बगल से होकर जाने लगती है। च फोर्टी टू वाइल्ड कारण। सिया अपनी बात खत्म कर करण के बगल से होकर जाने लगती है। सिया ने अपने दो कदम बढ़ाए ही थे कि तभी करण सिया को पीछे से खींच अपने सीने से कस कर लगा लेता है।
सिया की पीठ करण के सीने से लगी हुई थी। करण सिया के कंधे पर अपना चेहरा टिकाते हुए क्यों एक बार फिर मेरे अंदर का जानवर जगा रही हो तुम सिया, मान क्यों नहीं लेती जो मैं कह रहा हूँ। सिया वैसे ही खड़ी होकर जो बात मैं नहीं मानना चाहती वो बात मैं कैसे मान लूँ करण। अब तक तुमने जैसा चाहा सब वैसा हुआ, पर हमेशा ऐसा नहीं होगा। करण सिया की कमर पर अपनी पकड़ मजबूत करते हुए किस रिश्ते से तुम यहाँ रहोगी। सिया अपनी आंखें दर्द के मारे मिचते हुए तुम्हारी रखेल। सिया ने इतना ही कहा था कि तभी करण सिया को अपनी तरफ पलटकर बिना एक भी पल गवाए सिया के होंठों पर अपने होंठ रख देता है और उसे वाइल्डली किस करने लगता है। सिया करण के इस एक्शन पर कोई रिएक्ट नहीं करती, बस चुपचाप वैसे ही खड़ी रहती है। करण सिया को किस कम बाइट ज़्यादा कर रहा था, जिस वजह से सिया को दर्द हो रहा था, पर सिया बिना कुछ रिएक्ट करे वैसे ही खड़ी रहती है। कुछ देर बाद सिया ना चाहते हुए करण का साथ देने लगती है। सिया का साथ पाकर करण का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो सिया को दर्द देने के लिए उसे ऐसे किस कर रहा था, वही सिया उसका साथ दे रही थी, जिसे देख करण को और गुस्सा आने लगता है। सिया अपने मन में अब चाहे तुम कुछ भी कर लो करण, पर मैं पीछे नहीं हटूंगी, तुमसे तो मैं अपना बदला के कर रहूंगी। करीब 20 मिनट बाद करण सिया के होंठों को छोड़ता है। सिया लंबी लंबी सांसें लेने लगती है। करण सिया के सिर को अपने सिर से जोड़ते हुए बहुत शौक है ना अपने मुंह से ऐसे शब्द निकालने का, अपने लिए ऐसे शब्द का उसे करने का। सिया करण की आंखों में देखते हुए तुम्हारे पास रहने के लिए मुझे कुछ भी करना पड़े, मैं पीछे नहीं हटूंगी करण। सिया को ये बात सुन करण सिया को अपने से दूर कर उसे अपनी बाहों में उठा लेता है। सिया बिना कुछ बोले करण के गले में अपनी बाहें डाल देती है। करण सिया को बैग पर पटक देता है, जिसे सिया सहम जाती है, पर वो अपने अंदर का डर सामने नहीं आने देती। करण बैग पर सिया के ऊपर आते हुए तुम मुझसे प्यार करती हो। सिया अपना सलाइवा गटकते हुए हाँ। करण सिया के ऊपर था। करण सिया को आंखों में देखते हुए तो साबित करो। सिया करण को आंखों में देखते हुए का कैसे? करण सिया के टॉप की जिप खोलते हुए अपने आप को मुझे सौंप कर। करण की बात सुन सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है।
करण सिया को ऐसे देख क्या हुआ डर गई। प्यार करती हो तो उसे साबित भी तो करना पड़ेगा ना। सिया अपने मन में अब चाहे कुछ भी करना पड़े, पर मैं पीछे नहीं हटूंगी। सिया को ख्यालों में देख करण क्या हुआ, इरादा बादल गया। सिया करण की आंखों में देखते हुए मंजूर है। करण अपने मन में बहुत जिद्दी हो तुम सिया। सिया करण की आंखों में देख रही थी। करण सिया के टॉप को उसके जिस्म से एक सेकंड में अलग करते हुए जैसा तुम चाहो। ऐसा होते ही सिया अपनी आंखें कसकर बंद कर लेती है। अब एक बार फिर सिया को उन सब चीज़ों से ही गुजरना होगा जिसे वो नफरत करती है। सिया अपने मन में तुझे पीछे नहीं हटना है सिया, तेरा सब कुछ इस आदमी ने बर्बाद कर दिया है। अब कौन ही मनेगा कि अब तक इसने मुझे छुआ नहीं होगा। जब मैं उन्हें ये साबित ही नहीं कर सकती तो अपने बदले के लिए मुझे ये कीमत भी चुकानी पड़ेगी, तो मैं पीछे नहीं हटूंगी। करण सिया के एक्सप्रेशन बड़े ध्यान से देख रहा था। करण अपने होंठों सिया के नेक पर रख देता है और वहाँ किस करने लगता है, जिसके साथ ही सिया की पकड़ बेड शीट पर मजबूत हो जाती है। करण बहुत दिनों बाद सिया के इस तरह करीब आया था, इसलिए उसे भी अब कुछ अलग सा फील होने लगा था। करण सिया के नेक से होकर नीचे बढ़ने लगता है, साथ ही उसके हाथ सिया को बॉडी पर चल रहे थे। सिया की आंखें पूरी तरह से भीग चुकी थी। सिया को पूरी बॉडी सिहर रही थी। करण सिया की ऊपर की बॉडी को अपने होंठों से महसूस कर रहा था, साथ ही उसकी नजरें सिया के चेहरे पर थी। वो बड़े ध्यान से सिया के बदलते हुए एक्सप्रेशन नोटिस कर रहा था। करण अपने मन में मन जाओ सिया, इतनी जिद अच्छी नहीं है मेरे सामने, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं तुमसे भी ज़्यादा जिद्दी हूँ। अगर तुम हर नहीं मानोगी तो मेरा ईगो मुझे भी झुकने नहीं देगा। रोक सकती हो तुम मुझे ये सब करने से। सिया अपनी आंखें कसकर बंद किए हुए अपने मन में अगर आज झुक गई तो मैं कभी भी करण से बदला नहीं ले पाऊंगी। अगर मुझे करण को झुकाना है तो मुझे उसके आगे झुकना नहीं है। करण सिया को कुछ रिएक्ट ना करते देख गुस्से में अपनी आंखें कसकर बंद कर लेता है। करण अपने मन में नहीं मानोगी तुम, अब तुम मेरी जिद देखो। इतना करके करण झट से अपनी आंखें खोलता है। उसकी आंखें लाल थी। करण एक ही पल में सिया के सारे कपड़े निकाल देता है, जिसे सिया सिहर उठती है। साथ ही उसके आंखों से एक कतरा आंसू बह जाता है। अब सिया करण के सामने बिना कपड़ों की थी। करण भी सिया पर से उठकर उसे ऊपर से नीचे तक स्कैन करते हुए अपनी शर्ट उतारकर बैग के नीचे फेंक देता है और अगले ही पल फिर से सिया के ऊपर आकर उसके दोनों हाथों को अपने हाथों में इंटरवाइंड कर बेड पर धंसा देता है।
और अपने होंठ सिया के होंठों पर रख देता है। च फोर्टी थ्री दर्द। करण सिया को वाइल्डली किस कर रहा था। सिया किस का कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रही थी। उसके आंखों के कोने से आंसू बह रहे थे। सिया अपने आंसू रोकने की बहुत कोशिश कर रही थी, पर उसके बावजूद उसके आंसू बहे जा रहे थे। करण करीब दस मिनट बाद सिया के होंठों को छोड़ता है। सिया के होंठ एकदम लाल हो गए थे, साथ ही सूज भी गए थे। करण सिया की आंखों में देखता है जो लाल थी। करण सिया को देखते हुए आखिरी मौका है सिया तुम्हारे पास पीछे हटने का। सिया करण को देख मुस्कुराते हुए आखिरी हो या पहला, मैंने कहा ना तो मैं पीछे नहीं हटने वाली। करण को सिया की जिद से अब और भी ज्यादा गुस्सा आने लगता है। करण गुस्से में पछताओगी। इतना कहकर करण सिया के नेक पर अपने दांत गड़ा देता है, जिसे सिया की चीख निकल जाती है। करण अब कंटिन्यू सिया की पूरी बॉडी पर बाइट कर रहा था। करण सिया के बेली से होते हुए नीचे की ओर बढ़ने लगता है, जिसे सिया घबरा कर अपने पैरों को कसकर आपस में बंद कर लेती है। करण अपना चेहरा उठाकर सिया को देखता है, क्या हुआ सिया? कहा गया तुम्हारा प्यार जो मुझे तुम्हारे करीब आने नहीं दे रहा। करण की बात सुन सिया कसकर अपनी आंखें बंद कर लेती है। अगले ही पल उसने अपने पैर ढीले छोड़ दिए थे। सिया की आंखें बंद थी। तभी उसे एहसास होता है कि अब उसके ऊपर किसी का वजन नहीं है। सिया अपनी आंखें खोलकर देखती है। सिया को करण कमरे से जाता हुआ नजर आता है। सिया कुछ कहती उसे पहले ही करण कमरे से जा चुका था। सिया अपने आप को देखती है, जिसके ऊपर करण ने एक पतली सी चादर डाली हुई थी। सिया करण के जाने के बाद खुद को कंट्रोल नहीं कर पाती और जोर जोर से रोने लगती है। सिया रोते हुए क्यों ऐसे ही चले गए करण, मुझे तिल तिल तड़पाने से अच्छा है एक ही बार मुझे सारे दर्द दे दो। वही दूसरी तरफ करण अपने कमरे में आकर गुस्से में सारी सामान इधर से उधर फेंक रहा था। करण मिरर में जोर से पांच मार देता है, जिसके साथ ही उसके हाथों से खून निकलने लगता है। करण टूटे हुए मिरर में खुद को देखते हुए नहीं चाहता कि अब तुम्हें मैं दर्द दूं, तो फिर क्यों तुम खुद को दर्द देना चाहती हो? सोचा था तुम्हें कैद करके तुमसे बदला लूंगा, तुम्हें हर दर्द दूंगा, पर यहाँ सब उल्टा हो गया। मैं तुम्हें दर्द नहीं दे पा रहा, तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं बर्दाश्त कर पा रहा। क्यों क्यों मुझे तुम्हारे दर्द से फर्क पड़ने लगा है? करण जमीन पर बैठते हुए ये जो जज्बात मेरे दिल में पनप रहे हैं, इसे मुझे यही रोकना होगा। मेरे अंदर तुम्हें के कर कोई जज्बात नहीं आने चाहिए। ओबरॉय एम्पायर। काव्या आज टाइम से पहले ही ऑफिस पहुंच गई थी। काव्या विवान के केबिन में कुछ ढूंढ रही थी। काव्या अपने आप से, यहाँ तो कुछ काम का मिलना आसान नहीं है, पर अगर मुझे कुछ जानना है करण के बारे में तो मुझे उसके घर से पता लगाना होगा, पर मैं उसके घर कैसे जा सकती हूँ? काव्या ये सब सोच ही रही थी कि तभी उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई देती है। काव्या खुद से लगता है विवान आ गया। काव्या जल्दी से उसके हाथों में जो फाइल्स थी उसे वापस से उसकी जगह रख देती है और सीधी खड़ी हो जाती है। तभी विवान अपने फोन में बात करते हुए केबिन में एंटर करता है और अपने सामने काव्या को देख थोड़ा हैरान हो जाता है। विवान ऑन कॉल ओके, आप देख लीजिए, I call you later. इतना कहकर विवान कॉल कट कर देता है। विवान कुछ कहता उससे पहले ही काव्या विवान को देखकर good morning Vivaan, I mean Vivaan sir. Vivaan Kavya को देखते हुए underscore it's okay, call me Vivaan. Kavya जल्दी से नहीं नहीं सर ही सही है ऑफिस में। ऑफिस के बाहर विवान। काव्या को बात सुन विवान हल्का सा मुस्कुरा देता है। विवान काव्या से तुम यहाँ क्या कर रही हो, वो भी इस वक्त? काव्या थोड़ा सोचकर वो आज मैं जल्दी आ गई थी, कल नहीं आई थी, इसलिए कल का काम पेंडिंग था ना। विवान अपनी चेयर पर बैठते हुए गुड मॉर्निंग, कॉफ़ी मिलेगी? काव्या विवान से जी अभी लेकर आती हूँ। इतना कहकर काव्या केबिन में बने विवान के प्राइवेट रूम में चली जाती है और काफ़ी बनाने लगती है। इधर एक कैफ़े में जय और जिया दोनों कैफ़े में थे। जिया मजे से कॉफ़ी पीते हुए जय को देख रही थी। वही जय जिया की इन हरकतों से इरिटेट हो रहा था। जिया को देखते हुए जय अपने मन में मानसी को वजह से मैं इस मुसीबत के साथ फंस गया, पता नहीं उसकी कौन सी शॉपिंग बाकी रह गई थी को इसे मेरे साथ भेज दिया। जब से आए हैं तब से सिर्फ मुझे कबूतर की तरह घूरे जा रही है और खाए जा रही है। जिया अभी भी जय को देख रही थी। जय झटललाते हुए कितना वक्त लगेगा, मुझे ऑफिस भी जाना है। जिया बड़े प्यार से क्या हुआ जय, कभी तो मौका मिलता है हमें कुछ वक्त अकेले बिताने का। जय छिड़ते हुए मुझे नहीं बिताना तुम्हारे साथ कोई अकेले में वक्त।
जिया को जय की ऐसी बातें हमेशा बुरी लगती थी, पर वो ये सब बर्दाश्त कर खुद को नॉर्मल रखने की पूरी कोशिश करती थी। जिया अपना मुंह बनाते हुए, मैं इतनी बुरी हूँ क्या? जय चिढ़ते हुए अंडरस्कोर जहर हो, एकदम जहर। तुम्हें तो मुझे देखना तक पसंद नहीं, तुम्हारे साथ वक्त बिताना तो बहुत दूर की बात है। जब देखो तब मुझसे चिपकती रहती हो, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है या नहीं? मेरे इतना कहने के बाद भी मेरे पीछे पीछे घूमती रहती हो। तुम्हारे जगह कोई और लड़की होती तो कभी मुझे अपनी शक्ल दोबारा नहीं दिखाती। जय लगातार बोले जा रहा था, बिना ये देखे कि जिया पर इन सब बातों का क्या असर पड़ रहा है। जिया हमेशा ही जय को सारी बातों को मजाक में ले लिया करती थी, पर आज जय के शब्द जिया को अंदर तक छलनी कर चुके थे। जिया को खुद ही नहीं पता चलता कि कब उसकी आंखें बह निकलती है। जय अभी भी कुछ न कुछ बोले जा रहा था, पर जब उसे एहसास होता है कि जिया रो रही है, उसे रोता देख जय चुप हो जाता है। जय हैरान हो जाता है क्योंकि जय हमेशा जिया को कुछ भी बोलता था, पर वो कभी उन बातों पर रिएक्ट भी नहीं करती थी, और आज ऐसे रोए जा रही थी। जय जिया से जिया वो मैं। जय आगे कुछ कहता उसे पहले ही जिया वहां से रोते हुए उठकर बिना पीछे मुड़े वहां से चली जाती है। जय को कुछ भी कहने का मौका दिए बिना जिया वहां से चली जाती है। जय पीछे से जिया रुको, इतना कहकर जय जिया के पीछे जाने लगता है कि तभी उसे कोई टकरा जाता है। जय उस आदमी को सॉरी कहकर जैसे ही जाने को होता है, उसे जिया कहीं नहीं दिखाई देती। जय जिया को ढूंढने के लिए वहां से निकल जाता है। च फोर्टी फोर रविश की लस्ट फूल नजरे। ओबरॉय एम्पायर। विवान का केबिन। काव्या कॉफी बनाकर विवान के डेस्क पर रख देती है और खुद जाकर अपना काम करने लगती है। काव्या उसी केबिन में दूसरे डेस्क पर लैपटॉप पर अपना काम कर रही थी। काव्या अपने मन में कुछ सोच, काव्या कैसे जाएगी विवान के घर पर? तभी विवान का फोन रिंग करता है। विवान फोन आंसर कर येस मोम। दूसरी तरह से कोई कुछ बोलता है। विवान बस हम करके कॉल कट कर देता है। काव्या बड़े ध्यान से विवान की बातें सुन रही थी, पर वो विवान की पूरी बातें सुन नहीं पाती। विवान फोन कट कर अपने काम में बिजी हो जाता है। करण का विला। करण अभी भी अपने कमरे में फर्श पर बैठा हुआ था और एक तक अपने सामने टूटे कांच में अपना अक्ष देख रहा था। करण खुद से नफरत कब चाहत में बदल गई पता ही नहीं चला।
अब चाहत इतनी बढ़ गई है कि उसे नफरत नहीं हो सकती। तुम्हें मुझसे दूर जाना होगा सिया। आज मैंने अपने कदम भले ही पीछे ले लिए हो, पर हमेशा ऐसा नहीं हो सकता। तभी सिया बीच में क्यों लिए अपने कदम पीछे? मैंने तो आज खुद अपने आप को तुम्हें सौंपा था, क्यों नहीं शांत कर ली अपने अंदर की आग? करण सिया को देखते हुए तुम उस आग को बर्दाश्त नहीं कर पाओगी सिया। सिया सरकेस्टली हंसते हुए इतना कुछ बर्दाश्त किया है बचपन से, अब कुछ भी बर्दाश्त कर सकती हूँ। करण नीचे देखते हुए अंडरस्को जाओ तुम यहाँ से। सिया करण की तरफ बढ़ते हुए मैं कहीं नहीं जाऊंगी करण। करण अपनी आंखें बंद कर कुछ पल बाद वापस से खोलता है। अब सिया उसके एकदम सामने अपने घुटनों के बल बैठी हुए थी। करण की आंखें लाल थी। सिया करण की आंखों में देख रही थी। करण सिया की आंखों में देखते हुए मेरी मॉम, जब मैं ग्यारह साल का था तब वो मुझे इस दुनिया में छोड़कर चली गई। सिया करण के मुंह से उसकी मॉम की जिक्र सुनकर बड़े ध्यान से उसकी बातें सुनने लगती है। करण आगे कहते हुए underscore she was raped and murder by, इतना कहकर करण रुक जाता है। सिया करण की बात सुन हैरान हो जाती है। सिया कांपती हुई आवाज में र रेप अब म। करण बीच में ही खून कर दिया उसने मेरी मॉम का, जिन्हें मैं इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करता था, उनको मेरे सामने ही उस इंसान ने मार दिया। सिया करण के कंधे पर हाथ रख कौन? करण सर्द आवाज में रवीश मल्होत्रा। सिया करण को देखते हुए उसने उसने तुम्हारी मॉम के साथ। करण की आंखें लाल थी। करण अपनी लाल आंखों से वो सब हुआ मेरी आंखों के सामने हुआ और मैं कुछ नहीं कर पाया। उसने मेरी मॉम को मार डाला। कहते हुए एक कतरा आंसू करण की आंखों से बह जाता है। सिया की आंखें भी नम हो जाती है। करण आगे कहते हुए इसी का बदला लेने के लिए मैं तुम्हारी जिंदगी में दाखिल हुआ था सिया। मुझे बाद में पता चला कि रवीश मल्होत्रा दोगली जिंदगी जी रहा है। मैं उसे कातिल समझता रहा जो बेकसूर था। उसने बहुत बेरहमी से मॉम को मारा था सिया। मैं वो मंजर कभी भूल नहीं सकता। उस बदले की आग में मैं आज तक जी रहा था और उसी आग में मैंने तुम्हें जलाने की कोशिश की। सिया बीच में ही तुम्हारी मॉम का नाम क्या था? करण और वो सब कैसे? करण सिया को देखते हुए बहुत कुछ खोया है मैंने जिंदगी में सिया।
पहले अपने डैड फिर मेरी मॉम, उसके बाद मुझे जिंदगी से नफरत हो गई। मेरी जिंदगी का सिर्फ एक मकसद रह गया, बदला, मेरी मॉम का बदला। मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, शायद इतना बुरा किया कि अब मैं तुम्हारे सामने माफ़ी मांगने के लायक नहीं हूँ। पर आज मैं तुम्हें अपनी अतीत के बारे में सिर्फ और सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि तुम जान सको कि मैंने जो कुछ भी किया वह किस मजबूरी में किया। मेरे दिल में सालों से एक बदले की आग पनप रही थी और मैंने उसमें तुम्हें जलाने की कोशिश की। मुझे माफ़ कर दो सिया। सिया की आंखें अब नम हो चुकी थी करण की बातें सुन। करण आगे कहते हुए, मैं तुमसे कोई सिंपथी नहीं लेना चाहता, बस अपना एक सच तुम्हें बताना चाहता था सो बता दिया। सिया रुंधे गले से आधा सच बताया है करण तुमने, मैं सब कुछ जानना चाहती हूँ। रविश मल्होत्रा के बारे में सब कुछ, कैसे उसने हम दोनों की फैमिलीज की जिंदगी बर्बाद की। करण सिया की आंखों में देखते हुए कहना शुरू करता है। फ्लैशबैक पंद्रह साल पहले रवि और रवीश एक होटल में बैठे हुए थे और साथ में ही डिनर कर रहे थे। रवीश रवि से, यार रवि ये माया कहाँ रहा गई, कब से हम उसका वेट कर रहे हैं, मीटिंग के लिए लेट हो रहा है। रवि अपनी वॉच को देखते हुए आती ही होगी, जरूर कुछ कम आ गया होगा। वैसे भी यार वो सिंगल मदर है, उस पर बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। रवि को बात सुन रवीश अपने मन, इसीलिए तो मैं उसका काम हल्का करना चाहता हूँ, भले बिजनेस में नहीं तो क्या हुआ, काम से कम बिस्तर पर तो मैं उसकी मदद कर सकता हूँ। ये सोचते हुए रवीश के चेहरे पर गंदी सी स्माइल आ जाती है, जिसे रवि देख नहीं पता। तभी रवि को माया आते हुए नजर आती है। रवि माया को तरफ देखते हुए लो आ गई माया। रवि को बात सुन रवीश अपनी नजरें माया की तरफ कर देता है। माया ने आज एक सिंपल सी सिफोन साड़ी पहनी हुई थी। उसके बाल खुले हुआ थे। उसने सिर्फ आंखों में काजल और होंठों पर हल्की सी लिपस्टिक की हुई थी, जिसमें वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। माया को देख रवीश एक तक उसे अपनी गंदी नजरों से देखने लगता है। माया जल्दी से आकर चेयर पर बैठते हुए, सॉरी मुझे लेट हो गया, वो डैड को तबीयत थोड़ी खराब थी। रवि मुस्कुराते हुए, इट्स ओके माया, बहुत ज़्यादा लेट नहीं हुआ है, अभी तक क्लाइंट आए नहीं है। माया मुस्कुराते हुए अपना सिर हाँ में हिला देती है। वही रवीश अभी भी माया को अपनी लस्टफुल नजरों से देख रहा था, जिसका अंदाजा रवि को हो रहा था, पर वो माया के सामने कुछ नहीं कहता। माया, रवि और रवीश तीनों कॉलेज फ्रेंड्स थे। कॉलेज के बाद उन्होंने साथ में एक अलग बिजनेस स्टार्टअप किया था।
असल में माया और रवि बेस्ट फ्रेंड थे। दोनों मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते थे, पर रवीश की नज़रें कॉलेज टाइम से ही माया पर थी, जिस वजह से वो जैसे तैसे करके रवि और माया को मनाकर उनके साथ पार्टनरशिप की थी। जब पैंतालीस करण और सिया। अगले दिन माया अपने घर में थी और अपने कमरे में बैठकर अपना काम कर रही थी। तभी करण वहां आता है। इस वक्त करण की उम्र करीबन 11 साल की थी। करण माया के सामने खड़े होते हुए, मम्मा आप यहाँ क्या कर रही है और आज आप ऑफिस क्यों नहीं जा रही? माया करण को देखते हुए, बेटा आज विवान को फीवर है ना, अगर मैं ऑफिस चली गई तो विवान को ध्यान कौन रखेगा? करण जल्दी से, मैं, वो मेरा भाई है ना, तो मैं उसका ध्यान रखूंगा। माया मुस्कुराते हुए, इतना प्यार करते हो अपने भाई से? करण छोटी सी स्माइल करते हुए, बहुत सारा प्यार करता हूँ। करण की बात सुन माया उसके फोरहेड पर किस कर लेती है। माया करण से हमेशा ऐसे ही अपने भाई को प्रोटेक्ट करना, चाहे मैं रहूं या ना रहूं। करण थोड़ा गुस्सा दिखाते हुए, आप हमेशा मेरे साथ रहोगी ना मम्मा, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? माया करण के सिर पर हाथ फेरते हुए, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं रहता करण। इसके आगे करण कुछ कहता उसे पहले ही माया को फोन रिंग करता है। माया और करण की नज़रें एक साथ मोबाइल स्क्रीन पर जाती है। माया मोबाइल स्क्रीन पर देखते हुए, रविश ये क्यों कॉल कर रहा है? माया फोन आंसर करते हुए, हेलो। दूसरी तरफ से रवीश, कुछ अर्जेंट काम आ गया है, तुम्हें अभी के अभी यहाँ आना होगा, मैं तुम्हें एड्रेस भेज रहा हूँ। माया बीच में ही, क्या हुआ है, कोई प्रॉब्लम आई है? रवीश जल्दी से तुम बस आ जाओ, फिर मैं सब बताता हूँ। इतना कहकर रवीश कॉल कट कर देता है। करण माया का टेंस्ड फेस देखकर अंडरस्को क्या हुआ मोम? माया करण को देखते हुए, बेटा मुझे जाना होगा, कंपनी का कोई इम्पोर्टेंट काम आ गया है। करण माया से जाना जरूरी है मोम। माया करण को अपने सीने से लगाते हुए, अभी तो कह रहे थे कि आपको ऑफिस जाना चाहिए था और अब जा रही हूँ तो तुम ऐसा कह रहे हो। करण माया के सीने से लगा हुआ, पता नहीं, पर मेरा मन नहीं कर रहा कि आप जाए। माया करण को दूर करते हुए, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी बच्चे। करण फटक से, मैं आपके साथ जाऊंगा। माया मना करते हुए, नहीं बेटा, आप यहाँ रहो, विवान बीमार है ना। करण जिद करते हुए, नहीं मॉम, मुझे आपके साथ आना है।
तभी कमरे में प्रिया जी आती है। प्रिया जी माया से क्या बातें चल रही है माँ बेटे में? माया प्रिया को देखते हुए, प्रिया मुझे अर्जेंट ऑफिस के काम से बाहर जाना है और करण जिद कर रहा है मेरे साथ आने के लिए। तुम्हें पता है ना विवान बीमार है। प्रिया माया के सामने बैठते हुए, तो क्या हुआ भाभी, आप ले जाए करण को, मैं हूँ ना विवान के पास, आप मेरे होते हुए उसकी टेंशन मत लो। करण माया से, देखो माँ चाची संभाल लेंगे विवान को, अब आप मुझे अपने साथ ले चलो। माया करण को देखते हुए, बहुत जिद्दी हो तुम, आखिरकार मुझे मानना ही पड़ा तुम्हारी बात। उसके बाद माया और करण दोनों कार में बैठकर रविश के सेंड किए हुए एड्रेस के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में माया कार ड्राइव कर रही थी, वही करण माया के फोन में कुछ कर रहा था। करण माया का फोन देखते हुए, मोम आपने रवि अंकल से बात की? माया कार ड्राइव करते हुए, उनसे क्या बात करनी है बेटा? करण माया को देखते हुए, यही कि अचानक क्या अर्जेंट काम आ गया है। माया ड्राइव करते हुए, पता नहीं बेटा, कुछ दिनों से रवि से मेरा कांटेक्ट नहीं हो पा रहा। मेरी बात राधा से भी हुई थी, वो अपने मायके में है कुछ दिनों के लिए, तो मैंने उसे डिस्टर्ब करना जरूरी नहीं समझा। करण माया से, तो क्या हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ सिर्फ रविश अंकल ही है? माया करण को देखते हुए, क्या बात है, तुम बड़ी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। करण सीरियस टोन में, बोलो ना मम्मा। माया आगे देखते हुए, अंडरस्को में भी बेटा, I am not sure. Karan Maya की बात सुन सामने की तरफ देखने लगता है। कुछ पल बाद करण माया के फोन से किसी को कॉल करता है। माया करण से, किसे कॉल कर रहे हो बेटा? करण बीना माया के तरफ देखे, राधा आंटी को मोम। माया करण से, क्यों? करण वैसे ही बस यूं ही, जब उनसे मिला था पहली बार सक्सेस पार्टी में तब मुझे बहुत अच्छा लगा था, इसलिए बस एक बार उनसे बात करने का मन हो गया। करण कह ही रहा था कि तभी दूसरी तरफ से कोई कॉल आंसर करता है। सामने वाले की आवाज़ सुन करण कुछ पल के लिए खामोश हो जाता है। Flashback and present. करण ये सारी बातें सिया को बता ही रहा था कि तभी करण का फोन रिंग करता है, जिसे करण और सिया दोनों का ध्यान टूटता है। करण अपना कॉल आंसर कर अंडरस्को यस चाची। दूसरी तरफ से प्रिया जी कुछ कहती है। कुछ पल बात करने के बाद करण कॉल कट कर देता है।
सिया अभी भी बैठ ध्यान से करण को देख रही थी। वही करण के फेस पर कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। सिया करना से क्या हुआ करण? करण बिना किसी भाव के आज शाम हमें विला जाना है। सिया करण को देखते हुए कोई वजह? यू अचानक। करण सिया को देखते हुए वो सब आज आउट ऑफ इंडिया जा रहे हैं कुछ दिनों के लिए। सिया करण से आगे क्या हुआ करण? करण उठाकर वहां से जाते हुए वही जो नहीं होना चाहिए था। इतना कह कार करण बिना पीछे मुड़े वहां से निकल जाता है। सिया करण को जाता हुआ देख रही थी। करण अपने आप से क्या करण सच कह रहा है? अगर हाँ तो जो उसके साथ हुआ वो बहुत बुरा हुआ है। करण ने अपने आंखों के सामने अपनी मम्मा को जाते हुए तड़पते हुए देखा है जो किसी भी औलाद के लिए आसान नहीं है। काफी दर्द सहा है तुमने करण।